हेलो welcome दोस्तों, मैं हूं किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits और आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले Vivo x70 Pro के टॉप 15 प्लस Hidden Features के बारे में। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारी चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहे। तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास Vivo x70 Pro। तो गाइज बात करते हैं सबसे पहले फीचर्स की, यानी कि इस फ़ोन के अंदर कोई भी ऐप्स आपको जो है लॉक करनी है तो कैसे कर सकते हो। तो गाइज आपको जाना होगा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में दोस्तों जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ ऐसे स्वाइप करना है। जैसे दोस्तों ऐसे स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी पे गाइज आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको प्राइवेसी एंड ऐप्स करप्शन देखने को मिल जाता है, ऐप्स इन करप्शन, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको पासवर्ड ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको 4 डिजिट पासवर्ड या पैटर्न लगा लेना है। तो जस्ट एग्जांपल हमने 4 डिजिट पासवर्ड जो है वो एंटर कर लिया और आंसर में आपका नाम लिख देना है या तो वीवो लिख देना है। जैसे दोस्तों ये प्रोसेस खत्म होती है फिर यहाँ पे आपको डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऐप्स इन करप्शन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो गाइज इसमें से जो जो ऐप्स आपको लॉक करनी है उसको सिंपली इनेबल कर देना है। जस्ट एग्जांपल हम एल्बम कर लेते हैं एंड अमेजोन। तो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो जैसे ही आप एल्बम ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करने को बोलेगा। जैसे इसके अंदर सही पासवर्ड आप ऑन करोगे तो यहाँ पे आपको दो और ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, फिंगरप्रिंट और फेस ऑथेंटिकेशन, यानी कि इन दोनों को भी आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो। जो लॉक स्क्रीन वाला फिंगरप्रिंट और पासवर्ड था वो तो डायरेक्टली ऐसे जो है फ़ोन आपका खुल जाता है। तो कुछ इस तरीके से कोई भी ऐप्स जो है वो इस फ़ोन के अंदर लॉक की जाती है। और दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि इस फ़ोन के अंदर कोई भी ऐप्स आपको हाइड करनी है, अनहाइड करनी है तो वो आप कैसे कर सकते हो। तो सेम वही प्रोसेस है, आपको सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। तो गाइज़ यहाँ पे आपको प्राइवेसी एंड ऐप्स इनकरप्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको हाइड ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों क्या करना है कि इसमें से जो जो ऐप्स आपको हाइड करनी है उसको सिंपली आपको इनेबल कर देना है। जस्ट एग्जांपल हम जो Facebook कर लेते हैं, फिर फ़ोन पे है। तो गाइज़ हमने दो ऐप्स जो है वो इसके अंदर एग्जाम्पल के तौर पे जो है वो हाइड कर ली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा Facebook जो है वो कम्प्लीटली हाइड हो चुका है, यानी कि इसके अंदर हमारा Facebook जो है वो नहीं दिखा रहा है। और उसको आपको अनहाइड करना है तो वो आप कैसे कर सकते हो, तो सेम वही प्रोसेस है, सेटिंग्स में जाना है, सिक्योरिटी पे आपको क्लिक करना है और प्राइवेसी एंड इनकरप्शन पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको हाइड ऐप्स पे क्लिक करना है और गाइज यहाँ से इसको डिसेबल कर देना है। तो हमारी ये ऐप्स थी वो वापस आ चुकी है। जैसे कि आप देख सकते हो हमारा Facebook जो है वो वापस आ चुका है। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि ये जो ड्राइवर मोड है वो आपको ऑफ करना है। यानी कि ऐसे आप ऐसे नीचे से स्वाइप करते हुए जो ऐप्स ओपन होती है वो आपको ऑफ करना है, तो वो कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको होम स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करना है, फिर यहाँ पे होम स्क्रीन सेटिंग्स में चले जाना है। फर्स्ट में ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा होम स्क्रीन स्टाइल, यहाँ पे सिंपल एक बार आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्टैंडर्ड मोड, यहाँ पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो ड्राइवर मोड था वो कम्प्लीटली ऑफ हो चुका है। कुछ इस तरीके से इस फोन के अंदर जो आप ड्राइवर मोड ऑफ कर पाओगे, यानी कि आप ऐसे नीचे से स्वाइप करोगे तो फिलहाल आपकी ऐप्स जो है ओपन नहीं होगी, आपको ऐसे स्वाइप करना होता है। तो गाइस बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि ये फुल स्क्रीन है और आप ऐसे स्वाइप करते हो तो हमारा ग्लोबल सर्च जो है वो ओपन हो जाता है। यानी कि आप चाहते हो कि ऐसे आप स्वाइप करो और हमारा नोटिफिकेशन पैनल खुले, यानी कि ये वाला, तो वो आप कैसे सेटिंग्स कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पे आप होम स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करना है, होम स्क्रीन सेटिंग्स में चले जाना है और यहाँ पे गाइज आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है swipe down on home screen, यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन सेंटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करना है। अब गाइज क्या होगा कि इतनी पूरी डिस्प्ले यहाँ पे आप कहीं पे भी ऐसे स्वाइप करोगे तो हमारा नोटिफिकेशन पैनल ही खुलेगा, ग्लोबल सर्च है वो कम्प्लीटली हट चुका है। तो दोस्तों बात करते हैं पे नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि इस फोन के अंदर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट क्लिक करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं। यानी कि किसी के साथ आप चैटिंग कर रहे हो व्हाट्सएप पे, Facebook पे, मैसेंजर में, <laughs> तो वो स्क्रीनशॉट लॉन्ग स्क्रीनशॉट कैसे क्लिक होता है। तो गाइज जस्ट एग्जांपल मैं सेटिंग्स ओपन कर लेता हूँ, फिर यहाँ पे आपको नीचे की तरफ ऐसे कंट्रोल पैनल खोलना है और यहाँ पे आपको एस कैप्चर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सिंपल एक बार आपको क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो लॉन्ग स्क्रीनशॉट लिखा हुआ है, यहाँ पे सिंपल एक बार आपको क्लिक करना है तो यहाँ पे लोडिंग लिखा हुआ आ जाएगा और ये अपने आप ही स्क्रॉल होता रहेगा। आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको जितना लॉन्ग स्क्रीनशॉट उठाना है आप ले सकते हो कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे हम इसको लॉन्ग स्क्रीनशॉट जो वो क्लिक कर रहे हैं अभी, तो यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। तो गाइज हमारा ये एक लॉन्ग स्क्रीनशॉट जो कम्प्लीटली क्लिक हो चुका है, तो हम गैलरी में जाके चेक भी कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो पिक्चर क्वालिटी वो डेफिनेटली बहुत ही अच्छी है, यानी कि आप कितना भी जूम कर लो फटता नहीं है इसका रिजल्ट, यानी कि ब्लर टाइप का नहीं देखने को मिल जाता है। बहुत ही अच्छे से लॉन्ग स्क्रीनशॉट जो इस फ़ोन के अंदर कैप्चर होता है।
तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि इस फ़ोन के अंदर आपको वन हैंड मोड यूज़ करना है तो वो आप कैसे कर सकते हो। तो गाइज आपको कंट्रोल पैनल खोलना है, यहाँ पे आपको पेंसिल पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको स्मॉल स्क्रीन मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको यहाँ पे आपको सेव कर देना है। ओके, फिर यहाँ पे आपको स्मॉल स्क्रीन पे क्लिक करना है तो हमारा फ़ोन जो है वो कुछ इस तरीके से वन हैंड मोड में आ जाएगा, यानी कि सिंगल हाथ से आप बहुत ही इजीली इस फ़ोन को जो है वो यूज़ कर पाओगे। यानी कि आप बाइक वगैरह चला रहे हो और आपको किसी के साथ चैटिंग करना है या तो कॉल बॉल वगैरह करना है तो इजीली इस वन हैंड मोड का यूज़ कर सकते हो। वैसे गाइज आपको इनमें से कौन सा फीचर्स अच्छा लगा हमें कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। तो गाइज इस फ़ोन के अंदर आपको विजिट्स ऐड करने तो आप कैसे कर सकते हो। तो गाइज आपको ऐप्स खोलना है यहाँ से और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है विजिट्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल हमारे पास जो है विजिट्स अवेलेबल है। ये चार विजिट्स जो है वो कंपनी ने नए ऐड किए है इसके अंदर। और यहाँ पे क्लॉक वगैरह है, यानी कि क्लॉक हम देख लेते हैं, थ्री टाइप की क्लॉक अवेलेबल है, आपको जो पसंद है वो आप होम स्क्रीन पे लगा सकते हो। तो फिलहाल हम ये म्यूजिक प्लेयर जो है वो लगा लेते हैं होम स्क्रीन पे। इसके अंदर कोई सॉन्ग है नहीं, नहीं तो डायरेक्टली यहीं से हम जो है प्ले कर पाते म्यूजिक। तो कुछ इस तरीके से इस फोन के अंदर जो वो आप विजिट्स लगा सकते हो। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि इस फोन के अंदर एम्बियंट लाइट आपको लगानी है तो वो आप कैसे लगा सकते हो। तो गाइज आपको जाना होगा सेटिंग्स में, सेटिंग्स में जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको डायनामिक इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट में ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एम्बियंट लाइट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन में लाइट लगानी है, कॉल्स में लगानी है, म्यूजिक में लगानी है, तो आपको इन सभी को जो वो इनेबल कर लेना है और यहाँ पे लाइट इफेक्ट पे क्लिक करना है। तो ये कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन के अंदर शो होता है, जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे। और म्यूज़िक के अंदर भी <clears throat> अवेलेबल है, जैसे कि आप देख सकते हो हमारा कॉल आएगा तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको डेमो देखने को मिल जाता है। हमारा कॉल आएगा तो ये साइड के जो कॉर्नर है उसके अंदर कुछ इस तरीके से लाइट होने वाली है इसके अंदर। और यहाँ पे म्यूज़िक लाइट भी अवेलेबल है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो गाइज इसमें से आपको जो जो पसंद है वो आप सिंपल यहाँ पे रख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे और भी ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे कि होम स्क्रीन ट्रांजैक्शन एनिमेशन, यानी कि इसकी स्टाइल भी आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। यहाँ पे थ्री इफेक्ट अवेलेबल है, हम ये वाला अप्लाई कर लेते हैं। और फिर यहाँ पे है unlock enter home screen animation. तो ये जो ऐप्स है वो कुछ इस तरीके से ओपन होती है, यानी कि आप अपना फ़ोन जो है वो ऑन करते हो तब। तो हम ये वाला अप्लाई कर लेते हैं। फिर यहाँ पे फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन, तो गाइज यहाँ पे ये भी बहुत ही अलग-अलग इफेक्ट अवेलेबल है, तो आपको इनमें से जो रखना है रख सकते हो। फिलहाल ये वाला है हमारा, तो हम ये वाला ही अप्लाई कर लेते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे है फिंगरप्रिंट रिकॉग्निशन एनिमेशन, तो गाइज ये भी एक अलग इफेक्ट है, यहाँ पे भी आप चाहो तो इसको भी इनेबल कर सकते हो। फिर दोस्तों यहाँ पे चार्जिंग एनिमेशन, यानी कि बहुत सारे एनिमेशन यहाँ पे अवेलेबल है, जैसे कि आप देख सकते हो चार्जिंग एनिमेशन, यूएसबी ट्रांजैक्शन, सब कुछ आपको इनमें से जो जो पसंद है वो आप रख सकते हो। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट फीचर्स की, यानी कि इस फोन के अंदर रियल टाइम नेटवर्क स्पीड आपको जो है वो इनेबल करनी है, यानी कि आप कितना डेटा यूज़ करते हो उसकी स्पीड जो है यहाँ पे प्लस माइनस हो तो वो आप कैसे कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पे आपको सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो स्टेटस बार का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे सिंपल एक बार आपको क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो display real time network speed, इसको इनेबल कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी स्पीड जो है वो ऑन हो चुकी है। अब जब भी आप डेटा यूज़ करोगे और आपकी डेटा की स्पीड प्लस माइनस होगी वो यहाँ पे कम्प्लीटली शो होगी। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो बैटरी परसेंटेज, यानी कि हमारे बैटरी परसेंटेज आप चाहो तो यहाँ से शो कर सकते हो। और दोस्तों बात करते हैं कुछ बेसिक फीचर्स की, यानी कि डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस की। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही एक ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एडेप्टिव ब्राइटनेस। तो आप चाहो तो इसको इनेबल कर सकते हो, फिलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए। और यहाँ पे ई प्रोटेक्शन, इसको भी आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। और डार्क थीम, यानी कि इन दोनों को आप तभी यूज़ करते हो ज़्यादा रीडिंग वगैरह करते हो और रात को ज़्यादा फ़ोन यूज़ करते हो तो आपकी आंखों को ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, इसलिए ये फीचर्स इसके अंदर दिया गया है। ऑलमोस्ट सभी फ़ोन के अंदर होता ही है। फिर यहाँ पे स्क्रीन टाइम आउट, फिलहाल इसके अंदर थर्टी सेकेंड्स है, हम टेन मिनट कर लेते हैं, मैक्सिमम आपको टू मिनट तक रखना है, ठीक है। तो आप टू मिनट मैक्सिमम टाइम रख सकते हो। फिर यहाँ पे ऑटो रोटेट स्क्रीन, इसको भी आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो। और यहाँ पे है स्क्रीन कलर्स, यहाँ पे भी आप इसका भी जो है वो एडजस्ट कर सकते हो। स्क्रीन कलर्स आपको ब्राइट पसंद है, स्टैंडर्ड, डिफ़ॉल्ट, पर्सनलाइजेशन, आपको जो भी पसंद है आप रख सकते हो। मैं फ़िलहाल इसको डिफ़ॉल्ट पे ही छोड़ लेता हूँ। फिर यहाँ पे फंट साइज, तो गाइज फंट की साइज भी आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने हिसाब से, आपको जितनी चाहिए उतनी। हम डिफ़ॉल्ट पे ही फ़िलहाल छोड़ देते हैं। और स्टेटस बार तो मैंने बता ही दिया आपको। फिर यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश रेट, तो गाइज आप सभी को पता ही होगा कि Vivo x70 के Vivo x70 Pro के अंदर हमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको स्मार्ट स्विच का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, 60 हर्ट्ज एंड 120 हर्ट्ज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो मैंने 120 हर्ट्ज कर लिया क्योंकि इसमें यूज़ करने में बहुत ही मज़ा आता है 120 हर्ट्ज में। तो गाइज बात करते हैं इस वीडियो के लास्ट फीचर्स की, यानी कि डिजिटल वेलबींग। ऑलमोस्ट ये सभी फ़ोन के अंदर होता ही है। इसको यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे शो your data पे क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो 26 मिनट हमने पूरा फ़ोन जो यूज़ किया है, 6 बार अनलॉक किया है और 1 नोटिफिकेशन आया है।
तो गाइज़ ये थे कुछ फीचर्स जो कि मैंने आपके साथ शेयर किए Vivo x60 Pro के। अगर इस वीडियो में मैं ऐसे फीचर्स नहीं बता पाया हूँ जो आप डेली यूज़ करते हो वो जानने आपको, तो मुझे Facebook पेज या Instagram पे मैसेज कर सकते हो, लिंक जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो आई होप यू गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतने ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.